एक गाओं में रामनात नामक बुजूर्ग व्यक्ति रहता था। उसकी उम्र सत्तर साल से उपर हो चुकी थी। लेकिन उसके होसले और उत्साह में कभी कमी नहीं आई थी। रामनात का जीवन बहुत संघर्षों से भरा रहा था। वह एक साधारन किसान था जिसने अपनी पूरी जिंदगी खेती में बिदाई थी। उसकी पत्नी का दिहान कुछ साल पहले हो गया था। और उसका बेटा सहर में नौकरी कर्मे चला गया था। रामनात अकेले अपने छोटे से घर में रहता था। गाओं के लोग उसे बहुत मानते थे और उसकी बुद्धि मानी और अनुभाव का सम्मान करते थे। हर सुबर वह अपनी छोटी सी बग्या में काम करता, पौधों को पानी देता और उन्हें समारता। उसे अपने पौधों से बहुत प्रेम था। जैसे वे उसके परिवार के सदस से हो। एक दिन गाओं में एक बड़ी आपदा आ गई। लगा अतार बारिस के कारण गाओं में बाढ़ आ गई। और कई घर डूब गए। रामनाथ का घर भी इस बाढ़ की चपेट में आ गया। लेकिन उसने हिम्मत नहीं हारी। वह अपने घर को बचाने के लिए पूरी कोशिस करता रहा। जब गाओं के लोग उसे छोड़कर सुरक्षित अस्थान की ओर भाग रहे थे। तब रामनाथ ने उन्हें रोका और कहा हम सब को मिलकर एक दूसरे की मदद करनी चाहिए। अकेले कोई भी सुरक्षित नहीं है। लेकिन एक साथ हम सब इस संकट से बाहर आ सकते हैं। रामनाथ के सब्दों ने गाओं के लोगों के दिलों को छूलिया। सभी ने मिलकर बाढ़ से निपटने का प्रयास किया। रामनाथ की नत्रित्व छमता और हिम्मत ने गाओं वालों को एक जुट कर दिया। अंततर सब की मिहनत रंग लाई और बाढ़ का पानी धीरे धीरे कम हो गया। इस घटना के बाद गाओं के लोग रामनाथ को और भी अधिक सम्मान देने लगे। उन्होंने महसूस किया कि उनके बीच एक ऐसा विव्यक्ति है जो ना सिर्फ अनुभव और बुद्धिमानी में अद्वीतिये हैं बलकि जिसमें दूसरों की मदद करने का अटूर्ड जजबा भी है। रामनाथ की कहानी हमें यह सिखाती है कि उम्र चाहे कितने भी हो जाए सच्चे साहस और नेत्रित्व से किसी भी कठिनाई को पार किया जा सकता है। उसका जीवन एक प्रेड़ना था जो हर किसी को सिखाता था कि कभी हार मत मानो और हमेशा दूसरों की मदद के लिए तैयार रहो।